इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Instagram की। जी हाँ, अगर आप Instagram यूज़र हैं तो Instagram पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी अभी तक। क्या होता था, Instagram पर आप जाते थे, Instagram पर कोई भी पोस्ट या कोई भी रील्स आप देख लेते थे तो उसका सजेशन बार बार आपको दिखाई देता था। जैसे कि आप कोई भी आप पोस्ट देख लिए तो उसका उसी से रिलेटेड आपको बहुत से पोस्ट आपको देखने को मिलती थी। तो उस अभी तक क्या होता था, उसे जाके आप यहाँ पर देख सकते हैं सजेस्टेड रील्स, एक रील्स आप कोई देख लिए तो बार-बार उसी से रिलेटेड रील्स आपको दिखाई दी जाएगी। या कोई भी पोस्ट अगर आप देख लिए या लाइक कर दिए तो वो पोस्ट उसी से रिलेटेड पोस्ट आपको दिखाई दी जाती थी। बट उसे आप क्या करते थे, उस सजेशन को आप रिमूव करने के लिए आप एक्सप्लोर पेज पे जाके आप करते थे और वहाँ से बहुत ही डीप में जाना पड़ता था। और दूसरा क्या करते थे, अगर आप, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर आप नीचे जाओगे तो आपको यहाँ पर suggested Content आपको यहाँ पर मिल जाएगा, सजेस्टेड पोस्ट मिल जाएगा, सजेस्टेड रील्स आपको मिल जाएगी यहाँ पर Instagram पर जब आप जाओगे तो। अभी तक आप क्या करते थे, आप सिंपली आप कट कर देते थे यहाँ से, या अगर कोई भी पोस्ट आपको दिख जाए, जैसे पोस्ट दिख गया सजेस्टेड पोस्ट, तो अभी तक आप क्या करते थे, इस पर क्लिक कर देते थे और यहाँ से don't suggest post from this ऐसे आप कुछ कर देते थे और यहाँ पर आपको बार-बार करना पड़ता था। बट Instagram ने क्या किया है, आपको एक यहाँ पर फीचर दे दिया है। आप जब जाओगे अपने प्रोफाइल पे और थ्री लाइंस पे, सेटिंग्स पे जब जाओगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा suggested Content का। देख सकते हो suggested Content का आपको यहाँ पर फीचर मिल गया है। इस पे आप जब क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको suggested content you might see यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर आप चाहते हो कि वो पोस्ट आपकी दिखे ही ना, सजेशन आप आपकी जितने रील्स आप देख रहे हो, जितने पोस्ट देख रहे हो, उसका सजेशन आपको बिल्कुल भी ना मिले, तो आप यहाँ से स्नूज सजेस्टेड पोस्ट यहाँ से आप क्लिक कर सकते हो, इसे इनेबल आप कर सकते हो, इसे ऑन कर सकते हो। बट अगर आप चाहते हो, यहाँ पर जो सेंसिटिव कंटेंट का ऑप्शन मिल रहा है, आप चाहते हो अपने अकॉर्डिंग आप देखना चाहते हो कि आप क्या देखना चाहते हो, अपने अकॉर्डिंग यहाँ से आप सेट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर स्टैंडर्ड में है, स्टैंडर्ड में रहेगा कि आप देखोगे कि उसका थोड़ा सा, जैसे आप रील्स देख रहे हो, किसी भी अकाउंट का आप रील्स देख रहे हो तो रील्स आप देखोगे तो अगर आप डीप में उसके उसके अकाउंट को आप ओपन नहीं कर रहे हो तो उसका ज़्यादा कुछ नहीं आएगा। तो यहाँ पर स्टैंडर्ड आप सेट कर सकते हो। लेस पे आप क्लिक करोगे तो बहुत थोड़ा सा ही आपको दिखेगा। तो यहाँ पर ये भी आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। Not interested में अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपने जो डिसलाइक किया हुआ है यहाँ पर आ जाएगा, आपने जो सजेशन को रिमूव किया वो सारा यहाँ पर आ जाएगा। कस्टम वर्ड एंड फ्रेजेस पे अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप जो भी वर्ड आप यहाँ पर सेट कर दोगे उससे रिलेटेड कोई भी आपको पोस्ट या रील्स देखने को नहीं मिलेगी। तो बहुत ही बेहतरीन सा ये फीचर Instagram ने दिया। उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब करें। Thank you so much दोस्तों।